Friends, welcome to study globe. दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल study globe में। आपकी सफलता हमारा संकल्प। जैसे कि आप सभी जानते हो दोस्तों, हम डेली बेसिस पर मंडे टू फ्राइडे रात को साढ़े नौ बजे दोस्तों general knowledge, general science, current affair के दोस्तों मिक्स MCQ'S कर रहे हैं, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे दोस्तों। चाहे वो आपका रेलवे का एग्जाम हो, आपका एसएससी का एग्जाम हो, या आपका कोई भी स्टेट एग्जाम हो दोस्तों। दोस्तों आज इस सेशन का है चौदहवां दिन। जिन्होंने भी पुराने वीडियोस ना देखे हो तो आप लोग चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर दोस्तों जरूर देखें। उम्मीद है दोस्तों आपको सारे वीडियोस पसंद आएंगे। दोस्तों इस सेशन में हम history, geography, polity, economy, current affair के दोस्तों सारे मिक्स क्वेश्चन करते हैं दोस्तों। तो ये आपके लिए बहुत यूजफुल सेशन होगा दोस्तों किसी भी एग्जाम के लिए। दोस्तों सुबह साढ़े छः बजे आपकी REASONING की क्लास होती है दोस्तों, तो आप लोग इसे ज़रूर अटेंड करें दोस्तों, आपको REASONING में अच्छा बूस्ट मिलेगा दोस्तों इस सेशन से। और दोस्तों सुबह साढ़े दस बजे हम GENERAL SCIENCE के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन साथ में एक्सपेक्टेड क्वेश्चन के दोस्तों MCQ'S कर रहे हैं दोस्तों, तो ये सेशन भी आप लोग ज़रूर अटेंड करेंगे। और साढ़े नौ बजे दोस्तों आपकी General Awareness की क्लास होती है, ठीक है। तो आप लोग तीनों क्लास अटेंड करा करें दोस्तों। चलिए बिना देरी करें आज का सेशन दोस्तों हम शुरू करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने ये है, चलिए आंसर करेंगे। और उससे पहले दोस्तों जिन्होंने भी सेशन को लाइक नहीं किया है तो सेशन को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंडों को शेयर करें, और जो भी चैनल पर नए आए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए क्वेश्चन नंबर वन का दोस्तों आंसर करेंगे। देश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? चलिए बताइए। Which is the longest national highway in the country? Answer करिए दोस्तों जल्दी से, क्या होगा इसका आंसर? तो दोस्तों क्या होगा, देश का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग दोस्तों कौन सा है आपका? तो दोस्तों आपका आंसर इनमें से हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं दोस्तों। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग है दोस्तों आपका एन एच फोर्टी फोर, ठीक है दोस्तों, जो आपका कन्याकुमारी से, ठीक है, आपका कश्मीर से कन्याकुमारी को जोड़ता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा सबसे लॉन्गेस्ट है ये, सबसे लॉन्गेस्ट है दोस्तों। अगर आपसे पूछ लिया जाए सबसे शॉर्टेस्ट नेशनल हाईवे तो दो, बताइए दोस्तों सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है दोस्तों? आंसर करेंगे आप लोग जल्दी से। दोस्तों सबसे छोटा है आपका नेशनल हाईवे दोस्तों फोर्टी सेवन ए, ठीक है, जो मात्र सिर्फ छः किलोमीटर का है दोस्तों, आपका एर्नाकुलम से कोचीन बंदरगाह को जोड़ता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों ये आपका सबसे शॉर्टेस्ट है फोर्टी सेवन ए, और सबसे लॉन्गेस्ट आपका फोर्टी फोर है, ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पर चलते हैं। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को सेशन पसंद आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर करेंगे। निम्नलिखित उपकरणों में से कौन सा उपकरण रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? चलिए बताइए, इजी क्वेश्चन है दोस्तों। Which of the following device converts chemical energy into electrical energy?
जल्दी से बताएंगे। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं जो ट्यूबलाइट होती है दोस्तों आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी को लाइट एनर्जी में कन्वर्ट करती है, तो ये आपका आंसर नहीं होगा। दोस्तों डायनामो आपका क्या करता है? मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ठीक है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, तो दोस्तों आपका ये भी आंसर नहीं होगा, ठीक है। विद्युत मोटर दोस्तों आपकी क्या करती है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी को दोस्तों मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है, ठीक है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करती है, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा। तो दोस्तों आपका आंसर क्या हो जाएगा? बैटरी। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा दोस्तों। बैटरी क्या करती है आपकी? केमिकल एनर्जी को दोस्तों इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री पर। चलिए आंसर करेंगे। वैयक्तिक सत्याग्रह आंदोलन के दौरान गिरफ्तार किए जाने वाले पहले सत्याग्रही कौन थे? चलिए बताएंगे आप लोग। Who was the first satyagrahi to be arrested during the personal satyagraha movement? Answer करेंगे, क्या होगा दोस्तों इसका आंसर? तो दोस्तों जो व्यक्ति सत्याग्रह आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाले पहले सत्याग्रही दोस्तों कौन थे आपके? विनोबा भावे, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, जिन्होंने दोस्तों क्या पवनार आश्रम की शुभारंभ भी किया था, ठीक है। पवनार आश्रम दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए पवनार आश्रम किसके द्वारा खोला गया था दोस्तों, तो वो भी इन्हीं के द्वारा खोला गया था, ठीक है, ध्यान रखिए पवनार आश्रम विनोबा भावे द्वारा खोला गया था, ठीक है। और ये भूदान आंदोलन से भी संबंधित हैं, ठीक है। आपसे पूछ लिया जाए कि भूदान आंदोलन किन के द्वारा चलाया गया, तो दोस्तों ये भी आपके विनोबा भावे द्वारा चलाया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर पर। चलिए बताइए, उन्नीस सौ अस्सी में कितने बैंकों को राष्ट्रीयकृत किया गया था? आंसर करेंगे, how many banks were nationalised in nineteen eighty. क्या होगा दोस्तों इसका आंसर? ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ अस्सी में पूछा है आपसे, उन्नीस सौ अस्सी में कितने बैंकों को दोस्तों राष्ट्रीयकृत किया गया था? दोस्तों कितने बैंकों को? छः बैंकों को। तो ऑप्शन ए आपका दोस्तों बिल्कुल सही आंसर होगा। उन्नीस सौ अस्सी में दोस्तों आपका छः बैंक राष्ट्रीयकृत किए गए थे। अगर दोस्तों आपसे पूछ लिया जाए कि सबसे पहले बैंकों का राष्ट्रीयकरण दोस्तों कब हुआ था, तो जल्दी से बताइए दोस्तों, सबसे पहले बैंकों का राष्ट्रीयकरण दोस्तों कब हुआ था आपका? आपका हुआ था दोस्तों उन्नीस जुलाई नाइनटीन सिक्सटी नाइन को, ठीक है दोस्तों। उन्नीस जुलाई नाइनटीन सिक्सटी नाइन को दोस्तों आपका चौदह बैंकों का क्या हुआ था दोस्तों? राष्ट्रीयकरण हुआ था दोस्तों। किसके समय? आपकी इंदिरा गांधी के समय, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। उन्नीस जुलाई नाइनटीन सिक्सटी नाइन को चौदह बैंकों का दोस्तों राष्ट्रीयकरण हुआ था इंदिरा गांधी जी के समय, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव पर। चलिए आंसर कीजिए, विश्व ओजोन दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? आंसर कीजिए, when is world ozone day celebrated every year? जल्दी बताइए दोस्तों क्या होगा इसका आंसर। विश्व ओजोन दिवस दोस्तों प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है आपका?
कब मनाया जाता है दोस्तों? सिक्सटीन सितंबर को। तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, सोलह सितंबर को विश्व ओजोन दिवस बनाया जाता है। ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। और 2019 की दोस्तों आपकी, ठीक है, वर्ल्ड ओजोन डे की दोस्तों थीम क्या थी? थीम बताइए जल्दी से, थीम कौन बताएगा जल्दी से दोस्तों? थीम क्या थी आपकी? Thirty two years and healing. ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पर चलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर करेंगे आप लोग। चिंपांजी में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? चलिए बताइए, how many chromosome are found in chimpanzees. चलिए बताइए दोस्तों कितने पाए जाते हैं? तो दोस्तों चिंपांजी में आपके अड़तालीस, फोर्टी एट गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, अगर पूछ लिया जाए कि आपकी ह्यूमन मनुष्य में दोस्तों कितने क्रोमोसोम पाए जाते हैं, चलिए बताइए कितने पाए जाते हैं दोस्तों आपके ह्यूमन में? 46 क्रोमोसोम पाए जाते हैं आपके 23 के पेयर्स में। ठीक है दोस्तों, जो लास्ट पेयर होता है इसका वही आपका क्या करता है, मेल और फीमेल का, ठीक है, ऑर्गेनेट करता है। ठीक है, अगर आपके एक्स एक्स क्रोमोसोम है लास्ट तो क्या होगा दोस्तों, फीमेल होगा। अगर एक्स वाई है तो दोस्तों आपका क्या होगा, मेल होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। ठीक है, ह्यूमन में दोस्तों कितने क्रोमोसोम होते हैं, 46 और चिंपांजी में 48। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पर चलते हैं दोस्तों। चलिए आंसर करेंगे आप लोग। किर्गिस्तान की राजधानी कहाँ है? चलिए बताइए, where is the capital of Kyrgyzstan? Answer करेंगे आप लोग। किर्गिस्तान की राजधानी दोस्तों क्या है? जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों, है आपकी बिश्केक। तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, किर्गिस्तान की राजधानी दोस्तों क्या है आपकी? बिश्केक। ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। और किर्गिस्तान की दोस्तों अगर आपसे करेंसी पूछ लिया जाए, चलिए बताइए करेंसी क्या होगी, जल्दी से बताएंगे दोस्तों। किर्गिस्तान की करेंसी दोस्तों क्या है? सोम। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को सेशन पसंद आ रहा होगा, तो सेशन आप लोग जरूर अटेंड करा करें दोस्तों। बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड दोस्तों क्वेश्चन करा रहे हैं, इसमें सारे सब्जेक्टों के मिक्स, जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा दोस्तों। आप ये मान लीजिए कि हर एग्ज़ाम में आपको इस सेशन से 80% क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर एट का आंसर कीजिए। द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? चलिए आंसर कीजिए। The second five years plan was based on which model? जल्दी से बताएंगे दोस्तों।
दूसरी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी दोस्तों आपकी? महालनोबिस मॉडल पर। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि दूसरी पंचवर्षीय योजना सेकंड फाइव इयर्स प्लान में दोस्तों किस पर जोर दिया गया था, जल्दी से बताइए दोस्तों। इस फाइव ईयर प्लान में दोस्तों किस पर जोर दिया गया था आपकी? औद्योगिकरण पर, ठीक है, इंडस्ट्रियल पर, जिसके तहत कई इंडस्ट्री स्थापित की गई थी दोस्तों इस पंचवर्षीय योजना के तहत, ठीक है। दूसरी पंचवर्षीय योजना की दोस्तों टाइम लिमिट क्या थी आपकी? 1956 से 61 तक, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए बताइए, इंपॉर्टेंट और इजी क्वेश्चन दोनों है दोस्तों। पारसेक दोस्तों किसकी इकाई है, जल्दी से बताएंगे आप लोग। The parsec unit is, parsec दोस्तों किसकी इकाई है दोस्तों? पारसेक किसकी इकाई है? दूरी, लेंथ की इकाई है। तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये दूरी की सबसे बड़ी इकाई होती है दोस्तों पारसेक, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एक पारसेक बराबर कितने होते हैं, तो चलिए बताइए, एक पारसेक बराबर दोस्तों कितना होता है? आंसर करेंगे आप लोग, कितना होता है दोस्तों एक पारसेक बराबर? Three point zero eight into ten to the power sixteen metre, ठीक है। ये वैल्यू आप ज़रूर याद रखिएगा दोस्तों। और अगर दोस्तों आपसे लाइट ईयर और पारसेक में दोस्तों रिलेशन पूछ लिया जाए तो बताइए क्या होता है पारसेक और लाइट ईयर्स में दोस्तों आपका रिलेशन? तो दोस्तों होता है एक पारसेक बराबर दोस्तों क्या होता है? थ्री पॉइंट टू सिक्स आपके लाइट ईयर, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। एक क्वेश्चन से दोस्तों हम कई क्वेश्चन करते हुए चल रहे हैं जो आपके लिए बहुत यूज़फुल है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर कीजिए। अभी हाल ही में ईरोनेट जो हाल ही में खबरों में था, निम्नलिखित में से किसका एक पोर्टल है? चलिए बताइए। Eronet which a which was in the news recently in a portal of which of the following, चलिए बताइए, जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों आप लोग। ईरोनेट दोस्तों आपको किससे संबंधित था? भारतीय चुनाव आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। अगर दोस्तों आपसे पूछ लिया जाए कि भारत के वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, जल्दी बताइए, जल्दी से बताइए मुख्य चुनाव आयुक्त दोस्तों कौन है आपके? कौन है दोस्तों? सुनील अरोरा, ठीक है, याद रखिएगा कौन है दोस्तों? सुनील अरोरा, ठीक है दोस्तों। जो भारतीय चुनाव आयोग है दोस्तों आपके संविधान के दोस्तों कौन से भाग में है, कौन से पार्ट में है दोस्तों, जल्दी से बताएंगे। भाग पंद्रह में है, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन पर चलते हैं दोस्तों। चलिए आंसर कीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा metro station Noida metro rail corporation द्वारा ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए एक समर्पित स्टेशन होगा? चलिए बताइए, Which of the following metro station will be decided station for the transgender community by Noida metro rail corporation? बताइए दोस्तों क्या हुआ इसका आंसर। जो आपका ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए दोस्तों आपका बनाया गया है दोस्तों, वो कौन सा मेट्रो स्टेशन है आपका? नोएडा सेक्टर 50। ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, आपको एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेगा ये क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर 12, चलिए आंसर करेंगे। निम्नलिखित कणों में किसकी भेदन क्षमता सबसे कम होती है? चलिए बताइए। Which of the following particles has the least, ठीक है, पेनिट्रेटिंग पावर। बताइए दोस्तों क्या होगा इसका आंसर। सबसे कम भेदन क्षमता दोस्तों किसकी होती है आपकी? दोस्तों अल्फा कण की होती है, अल्फा पार्टिकल की होती है। तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि सबसे अधिक किसकी है, तो बताइए दोस्तों भेदन क्षमता सबसे अधिक किसकी होती है? आंसर करेंगे आप लोग। दोस्तों सबसे अधिक भेदन क्षमता होती है आपकी गामा कण की। ठीक है, गामा पार्टिकल की दोस्तों होती है। और इसकी गामा पार्टिकल की दोस्तों खोज किसने की थी, डिस्कवरी किसने की थी दोस्तों? हेनरी बेकोरल ने। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, तीनों चारों पॉइंट जो आपको बताए हैं सारे याद रखिएगा दोस्तों, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। चलिए आंसर कीजिए। हाल ही में जम्मू और कश्मीर के लिए प्रस्तावित परिसीमन आयोग के लिए किसे नामित किया गया था? चलिए बताइए। Recently who was nominated for the proposed delimitation commission Jammu and Kashmir? जल्दी से आंसर करेंगे। तो, तो किसे नियुक्त किया गया था? सुशील चंद्रा को। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा जम्मू एंड कश्मीर में जो आपकी परिसीमन आयोग के दोस्तों किसे नामित किया गया था आपको? सुशील चंद्रा को। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 14 पर चलते हैं दोस्तों। चलिए आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी विजय दिवस परेड में भाग लेने के लिए तीन दिवसीय यात्रा के लिए रवाना हुए? चलिए बताइए, अभी रिसेंटली में कौन रवाना हुए दोस्तों रूस की विजय दिवस पर? दोस्तों कौन हुए हैं? राजनाथ सिंह। ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। जो अपने इंडिया के दोस्तों क्या हैं? राजनाथ सिंह डिफेंस मिनिस्टर हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए बताइए, माउंट मेरापी ज्वालामुखी कहाँ पर है? बताइए, अभी हाल ही में इरप्ट हुआ है दोस्तों ये, तो बताइए माउंट मेरापी ज्वालामुखी दोस्तों कहाँ पर है? आंसर करेंगे आप लोग। दोस्तों आपका माउंट मेरापी ज्वालामुखी इंडोनेशिया में लोकेटेड है, तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। दोस्तों इंडोनेशिया की कैपिटल क्या है, जल्दी से बताएंगे आप लोग। क्या है दोस्तों इंडोनेशिया की कैपिटल? क्या है दोस्तों आपकी? जकार्ता। ठीक है, और दोस्तों यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है, जल्दी से बताएंगे आप लोग। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट दोस्तों कौन है? जोको विडोडो, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा दोस्तों। और यहाँ की करेंसी क्या है दोस्तों? आपकी इंडोनेशिया की करेंसी जल्दी से बताएंगे दोस्तों क्या है? इंडोनेशियन रुपया। क्या है दोस्तों? इंडोनेशियन रुपया, ठीक है। तीनों पॉइंट दोस्तों आप याद रखिएगा, कैपिटल, प्रेसिडेंट और करेंसी पूछी जाती है आपसे एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। चलिए बताइए 2026 में फुटबॉल विश्व कप की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? आंसर कीजिए, which country will host the football world cup in 2026। चलिए बताइए। तो सबसे पहले तो आप ये बताइए कि 2018 के आपका जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ था दोस्तों कहाँ पर हुआ था? जल्दी से आंसर करेंगे, कौन करेगा आंसर? 2018 का world cup, football world cup दोस्तों आपको कहाँ खेला गया था? कहाँ खेला गया था दोस्तों आपका? रशिया में, ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। और लास्ट विनर दोस्तों कौन है फीफा? कौन है दोस्तों आपका? फ्रांस, ठीक है, फ्रांस ने जीता है दोस्तों। और ये बताइए 2022 का दोस्तों कहाँ पर आयोजित है? चलिए जल्दी से बताइए 2022 का फीफा वर्ल्ड कप दोस्तों कहाँ खेला जाएगा? 2022 का दोस्तों खेला जाएगा आपका कतर में, ठीक है, कतर दोहा में आपका खेला जाएगा दोस्तों। और 2026 का दोस्तों कहाँ पर लोकेटेड है आपका? मैक्सिको, अमेरिका और कनाडा में, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है दोस्तों। आप देख सकते हैं कि एक क्वेश्चन से दोस्तों हमने कितने क्वेश्चन क्लियर करे हैं, ठीक है। तो आप लोग दोस्तों सेशन ज़रूर देखा करें, ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है। आपको कई क्वेश्चन एक क्वेश्चन से देखने को मिलेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर चलिए आंसर करेंगे। The ministry of utmost happiness नामक पुस्तक किसने लिखी? चलिए आंसर करेंगे, who wrote the book the ministry of almost happiness. जल्दी से बताइए। इनको द्वारा एक फेमस बुक और है दोस्तों, the God of small things, ये भी इन्हीं के द्वारा लिखी गई है। आपको अच्छी हिंट दे दी गई है, जल्दी से बताइए, the God of small things भी इन्हीं के द्वारा लिखी गई है। तो दोस्तों क्या हो जाएगा आपका answer? Arundhati Roy, option A आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। The ministry of utmost happiness और the God of small things दोनों के राइटर दोस्तों कौन है आपकी? अरुंधति रॉय, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन पर चलते हैं दोस्तों, आंसर करेंगे। ऑपरेशन फ्लड के जनक कौन थे? बताइए दोस्तों, who was the father of operation flood. तो दोस्तों आप सभी जानते हैं दोस्तों जो ऑपरेशन फ्लड था दोस्तों किससे रिलेटेड है, किससे संबंधित है? आपके दुग्ध उत्पादन से, ठीक है दोस्तों। किसने चलाया था दोस्तों ये operation flood? Doctor Verghese Kurien, option B आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, जो अमूल के क्या हैं, ठीक है, फाउंडर भी हैं, ठीक है। अगर आपसे दोस्तों पूछ लिया जाए कि नेशनल मिल्क डे कब मनाया जाता है, तो बताइए दोस्तों नेशनल मिल्क डे दोस्तों कब मनाया जाता है? दोस्तों कब मनाया जाता है? डॉक्टर वर्गीस कुरियन की याद में दोस्तों 26 नवंबर को दोस्तों क्या मनाया जाता है आपका? नेशनल मिल्क डे। ठीक है, अगर आपसे पूछ लिया कि विश्व दुग्ध दिवस वर्ल्ड मिल्क डे दोस्तों कब मनाया जाता है आपका, तो दोस्तों आपका जो वर्ल्ड मिल्क डे है, ठीक है दोस्तों, वर्ल्ड मिल्क डे आपका मनाया जाता है एक जून को। ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों, वर्ल्ड मिल्क डे एक जून को और नेशनल मिल्क डे दोस्तों 26 नवंबर को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 19 पर। चलिए बताइए, उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? Where is the headquarter of North Central Railway? Answer कीजिए दोस्तों जल्दी से, क्या होगा इसका answer? Where is the headquarter of North Central Railway? तो दोस्तों नॉर्थ सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पर है आपका? इलाहाबाद में। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, अच्छा ये भी बता दीजिए गोरखपुर दोस्तों कहाँ का मुख्यालय है? बताइए कौन सी रेलवे जोन का मुख्यालय है गोरखपुर? जल्दी से बताएंगे दोस्तों आप लोग। गोरखपुर है दोस्तों आपका नॉर्थ ईस्ट रेलवे का। ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, नॉर्थ सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय दोस्तों इलाहाबाद में है और नॉर्थ ईस्ट रेलवे का मुख्यालय दोस्तों आपका गोरखपुर में है। ठीक है, चलिए दोस्तों आज के लास्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। चलिए बताइए, प्रकाश के निम्नलिखित रंगों में से किस रंग का अवशोषण क्लोरोफिल द्वारा नहीं किया जाता है? चलिए बताइए, which of the following colours of light is not absorbed by chlorophyll? क्या होगा दोस्तों इसका आंसर? तो दोस्तों आप सभी जानते हैं क्लोरोफिल द्वारा दोस्तों किस कलर का अवशोषण नहीं किया जाता है? हरे रंग का। ठीक है, ऑप्शन डी दोस्तों आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा और सेशन से संबंधित आपको जो भी डाउट आए तो आप लोग दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और आप लोग ये भी बताएं कि आप लोग बीस में से कितने अटैम्प्ट कर पा रहे हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों, और इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आपको मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा दोस्तों। टेलीग्राम चैनल का नाम है study globe. ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। और जिन्होंने भी सेशन को लाइक नहीं किया तो सेशन को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो भी चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें आने वाली नोटिफिकेशन के लिए। ठीक है दोस्तों, चलिए कल मिलते हैं सेम टाइम सेम प्लेस पर दोस्तों। Thank you, bye bye.